Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Peehu and Rudra corner. आज मैं शेयर कर रही हूँ Nursery class English worksheet और इस वर्कशीट से बच्चों को लेटर आइडेंटिफिकेशन एंड पिक्चर के थ्रू लेटर आइडेंटिफिकेशन अच्छे से समझ में आएगा। तो इस वर्कशीट को आप घर में प्रिपेयर करके बच्चों को करा सकते हैं और साथ ही मैं इसका PDF link भी आपको शेयर करूंगी, तो आप PDF भी डाउनलोड करके इसका वर्कशीट निकाल सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और circle the letter A. Letter A को यहाँ पर सर्कल करना है। जैसे कि पिक्चर में दिया गया है ए फॉर एप्पल, तो ए कहाँ है? ए को इस टाइप से यहाँ पर बच्चों को सर्कल करने के लिए बोल सकते हैं। A for astronaut, A for astronaut, A for avocado. ऐसे ही नेक्स्ट करेंगे A for ant and A for aeroplane. तो इस टाइप से आप बच्चों को कोई भी एक लेटर यहाँ पर दे सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर ए दिया है, आप कोई भी लेटर यहाँ पर चूज कर सकते हैं, बी, सी, और पिक्चर ड्रॉ करके दे सकते हैं साथ में, और लेटर को आइडेंटिफाई करने के लिए बोल सकते हैं। Now come to the next worksheet, join the same letter. अब बच्चों को सेम लेटर को यहाँ पर ज्वाइन करना है। जैसे कि ए है, ए को ए से मैच करना है, बी को बी से मैच करेंगे बच्चे, पी को पी से मैच करेंगे, एम को एम से मैच करेंगे। यहाँ पर बच्चे जो सेम लेटर होते हैं उनको आइडेंटिफाई करना सीखते हैं। ऐसे ही नेक्स्ट करेंगे वी, वी को वी से मैच करेंगे, एस, एस को एस से मैच करेंगे, डी, डी को डी से मैच करेंगे एंड डब्ल्यू को डब्ल्यू से मैच करेंगे। तो इस टाइप की वर्कशीट्स काफ़ी हेल्पफुल रहती हैं बच्चों को लेटर आइडेंटिफिकेशन करने में। Now come to the next question, colour my sound. अब यहाँ पर बच्चों को साउंड से रिलेटेड वर्कशीट यहाँ पर दे सकते हैं। जैसे कि यहाँ पिक्चर ड्रॉ किया गया है एप्पल का, तो एप्पल को जब हम बोलते हैं, बच्चे को बोलना सिखाते हैं तो क्या साउंड आती है, उसका फर्स्ट लेटर क्या होता है, वो हम इस वर्कशीट में बच्चों को सिखा सकते हैं। जैसे कि A for apple, A. Next T for tree, ट, S for sun, S, L for leaf, L, H for house, ह। इस टाइप से बच्चों को साउंड के थ्रू लेटर आइडेंटिफिकेशन सिखा सकते हैं। नेक्स्ट है write the first letter of all pictures. इस टाइप से आप बच्चों को कुछ पिक्चर्स ड्रॉ करके दे सकते हैं और उनका फर्स्ट लेटर लिखने के लिए दे सकते हैं। जैसे कि फर्स्ट है यहाँ पर ब, B for bat, Next one flower, F, F for flower. Ice cream, I for ice cream. Next one tree, T for tree. तो इस टाइप से आप पिक्चर्स ड्रॉ करके बच्चों को लेटर लिखने के लिए बोल सकते हैं। Next question is circle the letter which is related to the picture. अब यहाँ पर कुछ पिक्चर्स ड्रॉ की गई हैं, बच्चे को करेक्ट लेटर को सर्कल करना है। जैसे कि पिक्चर में क्या दिख रहा है, ग्रेप्स, तो G for grapes. Next picture में A for apple. Next B for ball, K for kite. Next F for fish. Next one P for pencil. तो इस टाइप से इस वर्कशीट को आप बच्चों को करने के लिए दे सकते हैं। Now come to the next worksheet, match the letter with correct pictures. यहाँ पर बच्चों को एक लेटर दिया जाता है और इस लेटर से करेक्ट पिक्चर को मैच करना होता है। इस वर्कशीट को करने में बच्चे काफ़ी एंजॉय करते हैं। देखिए जैसे कि यहाँ पर सी दिया गया है, आप यहाँ पर कोई भी लेटर ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने सी लिया है, तो सी फॉर क्या होता है, सी फॉर कप। तो इस टाइप से बच्चे यहाँ पर ज्वाइन करेंगे line. Next C for cat and C for car. तो इस टाइप से आप पिक्चर्स ड्रॉ करके बच्चों को दे सकते हैं और लाइंस ड्रॉ करने के लिए दे सकते हैं। Next worksheet is write the missing letters. जैसे कि यहाँ पर बच्चों को ABCD जो भी अल्फ़ाबेट्स हैं वो सिखा दिए जाते हैं A to Z। तो आप इस टाइप से मिसिंग लेटर में दे सकते हैं बच्चों को, बीच के जो लेटर हैं वो लिखने के लिए दे सकते हैं, जैसे कि A, B, C, D, E और F। ऐसे ही नेक्स्ट करेंगे G, H, K, L, M, P, Q, R, S, T, W, X, Y and Z। तो इस टाइप से आप जो मिसिंग लेटर्स है कंप्लीट करने के लिए दे सकते हैं। Now come to the next worksheet, colour the object that contain letter B. अब यहाँ पर मैंने लेटर B लिया है, आप कोई भी लेटर यहाँ पर ले सकते हैं। और इस वर्कशीट में मेनली करना क्या है, इस वर्कशीट में कुछ पिक्चर्स ड्रॉ की गई हैं तो उनमें लेटर्स भी लिखे गए हैं। तो बच्चे को आप यहाँ पर कोई भी एक लेटर दे सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर B दिया है, आप C दे सकते हैं, A दे सकते हैं और उस लेटर को यहाँ पर फाइंड आउट करने के लिए बोल सकते हैं। जैसे कि मैंने B दिया है तो B for balloon, तो बच्चे लेटर जहाँ पर भी है बच्चे उसको इस टाइप से कलर कर देंगे, B, B for ball, B for balloon, B for balloon and B for balloon. इस टाइप से बच्चे कलर कर देंगे। बाकी जो लेटर है उनको एज यूजुअल छोड़ देना है। Next worksheet is write the letters in correct order. अब यहाँ पर कुछ लेटर्स दिए गए हैं, बच्चों को इन्हें करेक्ट ऑर्डर में लिखना है। जैसे कि लिखा है बी सी ए, तो इसको करेक्ट ऑर्डर में कैसे लिखेंगे? A B C. अब इसको हमें करेक्ट ऑर्डर में लिखना है तो कैसे लिखेंगे? K L M, E F G, next P Q R S T U। तो इस टाइप से बच्चों को आप करेक्ट ऑर्डर में लिखने के लिए बोल सकते हैं। Next worksheet is trace and write. कोई भी एक लेटर लिखने में या दो लेटर लिखने में प्रॉब्लम आती है तो इस टाइप से आप बच्चे को ट्रेस करने के लिए बोल सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर एस लिया है और एम लिया है, तो एस को बच्चे इस टाइप से ट्रेस करेंगे, एस एस एस। तो इस टाइप से आप बच्चों को लेटर ट्रेस करने के लिए बोल सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर लिया है एम, तो एम को ट्रेस करेंगे एम। तो इस टाइप से आप बच्चों को ट्रेस करने के लिए बोल सकते हैं लेटर्स को। तो ये थी आज की वर्कशीट। आज की वर्कशीट आपको कैसी लगी? I hope informative and helpful लगी हो। अगर लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लें, क्योंकि नेक्स्ट पार्ट जब भी आएगा तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.